प्रफिट यह प्रफिट अप्रोप्रियेशन अकाउंट उसको कैसे प्रिपेर किया जाता है फिर इसमें कोशन भी देखें तो बहुत easy है बहुत आसान है जैसे कि हमने class 11th में हमने पढ़ा था sole proprietorship वहाँ पर हमने P&L account prepare किया था तो P&L account का ही ये दूसरा version है लेकिन सिर्फ और सिर्फ इस P&L appropriation account को partnership firm prepare करती हैं सिर्फ इतना फर्ख है it is an extension of profit and loss account ये क्या है ये एक extension है किसका profit and loss account का profit and loss account में क्या होता था net profit निकलता था यहाँ पर divisible profits निकलता है वो हम क्या कर देते हैं distribute कर देते हैं between और among the partners okay this P&L appropriation account prepares after P&L account ये किसके बाद बनता है P&L account के बाद बनता है और P&L account डिजाहरसी बात इससे पहले बनेगा class 11 पर हम बढ़कर रहे थे ठीक है ये extension है किसका profit and loss account के extension है ठीक है और यहाँ पर क्या है appropriation तो appropriation का मतलब क्यों होता है वही एक word होता है charge और होता है appropriation तो आपने देखा होगा जह हमने interest on loan पढ़ाता है तो interest on loan को charge बताया था charge means which is compulsory even in case of loss you have to pay the interest on loan but in case of appropriation अगर appropriation कर रहे है तो जितना profits available है उतना ही हम क्या करते है appropriation और apportionment करते हैं suppose करिए firm के पास profit है suppose करिए firm के पास net profit है 20,000 रुपीज का net profit कितना है 20,000 रुपीज का अब पहले बात करते हैं, इसमें appropriation किस-किस चीज़ का होगा, तो appropriation किस-किस चीज़ का होगा, वो समझें, interest on capital, interest on capital का मतलब कि है, कि partners ने capital introduce की होगी, firm है, firm के अंदर, तो firm partners को क्या पर करेगी, interest पर करेगी, उनकी capital के उपर तो यह appropriation हो गया, ठीक है, दूसरा है, कोई partner है, उसको क्या मिल रही होगी, salary, या पर किसी partner को क्या मिल रहा होगा, commission मिल रहा होगा, और क्या होगा, transfer to reserve, क्या हमने profits को कहा transfer किया होगा, reserve के अंदर transfer किया होगा, ठीक है, और क्या है, कि drawings पर interest क्या कर रही होगी, charge कर रही होगी, ठीक है, तो interest on drawings, interest on drawings, यह firm के लिए क्या होता है यह सब क्या है यह क्या है फिर्म के लिए गेन है और यह क्या है फिर्म के लिए नेचर है, okay, P&L Appropriation नाम से पता चल रहा है, Profit और Loss, ठीक है, Profit और Loss की बाते कौन सा अकाउंट करता है, आपको पता है student, Class 11 पे आपने बहुत अच्छे से बढ़ा हुआ है, कौन सा, Nominal Account, कौन सा, Nominal Account, तो कभी-कभी जेनरली एक नंबर में ये भी पूछ ले जाता है, What is the Nature of P&L Appropriation Account, सो हमें पता होना चाहिए, कि P&L Appropriation Account का Nature क्या होता है, Nominal Account, अब जब हमें किसी का Nature पता चल गया, तो उसको और आसान बन जाता है वो, भाई, अब आपको पता है, इसका Nature, Rule क्या है, Nominal Account का, Debit or Expenses and Losses, भाई, क्या है, Debit, भाई, जितने भी Expenses और Losses होंगे, और जितनी भी क्या होंगी, Incomes होंगी, और क्या होंगे, जितने भी Gains होंगे, उनको हम क्या करेंगे, Credit करेंगे, ठीक है, So, मैंने भी बताया, आपको Interest and Drawings Gain है, इसलिए Credit side पर Record होगा, और ये Interest and Capital, Salary और Commission, Transfer to Isabes of Expenses है, ठीक है, तो ये कहां पर Record होंगे, Debit side में Record होने व of P&L account, अब accounting entries की अगर हम बात करें, तो accounting entries की बात देखीगा, अगर हमारे starting point कभी-कभी हमारे starting point होगा profit, और कभी-कभी हमारे starting point क्या होगा, loss, ठीक है, कभी-कभी हमारे क्या होगा, profit होगा, starting point कभी-कभी हमारे क्या होगा, जैसे net profit ये पर net loss, अगर profit है, तो इसका मतलब हम हम अपने बिजनस को extend करना चाहते हैं ठीक है पहले हमारे बिजनस में हम खुद थे sole proprietor अब हम चाहते हैं कि हमारा बिजनस और गिरो करें तो हमने क्या करा partnership खोल ली ठीक है तो इसमें भी limited होते है 10 20 और according to companies x 50 हो सकते हैं ठीक है तो अब क्या है यहां पर क्या है कई सारे हमारे partners जोड़कर आदे ठीक है तो हमने क्या करा partnership को खत्म करके sole proprietorship को खत्म करके हमने क्या करा एक concept ले लिया कौन सा पूरा overall partnership के साथ में मिलकर काम करेंगे हम सबके ठीक है क्योंकि सब capital interviews करेंगे सबकी कुछ ना कुछ rights होंगी सबकी कुछ ना कुछ duties होंगी उनको fulfill करेंगे ठीक है अगर हमारे starting point है profit तो हम इसको क्या करते है transfer कर देते है P&L appropriation account में चाहें loss होगा तो उसको भी कहा पर transfer कर देते है P&L appropriation में तो अब आपको पता है profit having a credit balance profit का कौन सा balance होगा credit अब इसको गहीं transfer किये रहे रहे तो credit चीज़ कैसे है खत्मों की debit से तो हम यहाँ पर entry बास करेंगे profit and loss account DR काउंट से अकाउंट में transfer कर रहे है क्योंकि sole proprietorship खत्मों के कहा आ गए हम partnership में और partnership account कौन सा अकाउंट प्रिपर करती है आपको बताया था profit and loss के लिए कौन सा P&L appropriation account आपको बताया था सिर्फ और सिर्फ यह पटरशे firm यह इस account को प्रिपर करती है तो कौन से account पर आ गया to profit and loss appropriation account यह entry हो गए हमारे पस अगर starting point हमारा क्या profit अगर starting point हमारा loss है तो हमें पता है loss का नहीं सरू होता है debit अब debit को transfer करे जाएगा कहीं पर कहां कि रहेगा credit side में तो इसका मतले भी firm का starting point loss है तो loss को क्या करेगी क्योंकि nominal account का nature क्या है यह penal appropriation का नहीं सरू कह है nominal का rule क्या है debit all expenses and losses तो यह loss है P&L appropriation account debit to profit and loss account तो यह हमारा starting point या तो profit है यह पर starting point का हमारा loss है clear है तिक है उसके बाद हम second entry है उसके बाद second entry तिक है अपर हम interest charge कर रहे है interest on capital हम क्या charge कर रहे है interest on capital चार्ज कर रहे है तो interest on capital interest on capital firm के लिए उसका expense है तो interest on capital account debit किसको दे रहे हैं partners को दे रहे तो कहाँ पर चले जाएगा ये partners capital account में ठीक है अब उसके बाद हमारे पास इस account को close करना है तो ये debit किया हमने तो कोई भी account को जब close करेंगे जो debit से open हुआ है तो close कैसे हुआ credit से और आपको पता है interest on capital firm के लिए का है उसका expense है तो expense है तो जब इस expense को write off किया जाएगा तो debit से ही arise हुआ है close कैसे होगा credit से अब close कौन से account से किये रहेगा किस से किये रहेगा profit से हर एक expenses को किस से close करते है profit से और firm के profit का नाम के P&L Appropriation Account तो हम क्या कर देंगे entry कर देंगे P&L Appropriation Account debit to interest on capital I hope clear हुआ आपको student ठीक है clear है चलो next आते हम next कोई partner है हो सकते active partner है या पिर commission basis पर काम कर रहा है जाथ साथा sale करके दे रहा firm को तो firm उसको salary या फिर commission दे रही है ठीक है ओके तो salary और commission देना to partner, salary और commission to partners account debit okay to partners capital account जिस partner को मिल रही हो उसके capital account में credit side में record हो जाएगी okay ठीक है next again ये expense है तो उसको write-off करेगी expenses का nature होते है debit debit चीज़को close करेंगे credit करना पड़ेगा और expenses कहां से write-off होते है profits है और firm के profit का नम कहा है P&L Appropriation Account तो हमने एंट्री पास कर दी P&L Appropriation Account debit to salary और commission to partner salary और commission to partner I hope clear हो okay next अगर हम देखें next है हमारे पास transfer to reserve हम profit को कहां पर transfer कर रहा है reserve में तो profits तो कम हो जाएगा तो P&L Appropriation Account debit to reserve to reserve हमने reserve में क्या कर दिया transfer कर दिया अब partners ने firm से drawing की है तो उन drawings पर firm partner से क्या charge करेगी interest on drawings so interest on drawings firm charge करेगी किसे partner से interest on drawings firm के लिए क्या बता है तो gain firm के लिए gain बता है तो इसका मतलब credit side पर record होगा मतलब gain है तो credit करेंगे क्योंकि P&L Appropriation Account का nature क्या है nominal है ठीक है okay कौन पी करेगा इसको partners अब इसको भी क्या करेंगे हम खत्म करके कहा पर पहुचाएंगे P&L Appropriation Account में अब ये credit से open हुआ है close कैसे होगा debit से और ये gain है firm के लिए तो gain से gain की profit का होगा, increase होगा तो last entries होगी हमारी होगी interest on drawings account debit interest on drawings account debit to P&L Appropriation Account ये हमने entries pass करती है अब student आपको हो सकता है सिखाया गया हो direct account तो मैंने इसका origination बता दिया कि पहले entries कहां से आई फिर entries के हम क्या करेंगे ledger posting करेंगे तो आईए ledger posting देखते हैं कि कैसे हम P&L Appropriation Account कैसे हमें बताया गया था prepare करना तो उसको एक नजर देख लेते हैं कि भई कहां से बनता है P&L Appropriation Account मैंने इसके nature मैंने सारी चीज़ें आपको बता दी अब बस एक बार ये बता देता हूं कि P&L Appropriation Account बनता कैसे है तो कोई भी account बनाएंगे तो उसका पहले नाम लिखते है P&L Appropriation Account और year के end में बनता है तो for the year ended for the year ended ये हमने लिख दिया जो भी date होगी हमारी ये हमारा debit column है ये हमारा credit column है क्योंकि किसी भी account की left hand side हमारी के होती है left hand side हमारी debit side right hand side के होती है हमारी credit side ठीक है ये ही debit credit का meaning होता है यहाँ पर particulars same particulars कहाँ पर आजएंगे debit side पर अब depend ये करता है student या तो हमारा opening मतलब जो हमारे starting point है वो profit है या पर starting point के हमारा loss है अगर हमारा starting point profit है तो के side से start होगा credit side से के side से start होगा credit side से तो हम यहाँ लिख देते हैं by profit ठीक है starting point अगर profit है तो यहाँ पर लिख दिया ठीक है या पर by profit and loss account इस तरीके से हम लिख सकते है by profit या पर by profit and loss account ये क्या है यह profit है ठीक है और अगर हमारे starting point loss है तो यहाँ पर आजाएगा by P&L account in case of loss in case of loss अगर हमारा starting point profit है तो credit side से start होगा अगर हमारे starting point loss है तो कि side से start होगा debit side से start होगा ठीक है अब यहाँ पर आजाते हैं हमने यह entry कर दी यह entry देखो अगर हमारा starting point profit है तो P&L appropriation यहाँ पर क्या हो रहा है? credit, so यह entry P&L appropriation की किस side में आईगी? credit side में तो मैंने credit side में इसको post कर दिया अगर starting point अगर हमारा loss है दौना मैंसे कोई एक चीज आईगी starting point अगर loss है तो P&L appropriation यहाँ पर debit हो रहा है यह partner's capital account में भली जाएगी third entry पर आते हैं यहाँ पर P&L appropriation की हो रहा है? debit so यह entry P&L appropriation के debit side में आएगी किस नाम से? to interest on capital किस नाम से आएगी? to interest on capital जितने भी partner's होंगे यह माल नहीं ते A, B यह दो partner है इनकी capital पर interest हमने यहाँ record करती उसके बाद यह होगे हमारे पास उसके बाद next आएगे हम to next time हमारे पास salary और commission to partner to partners कपर लगो तो यह entry तो होगी नहीं post यह entry होगी post क्योंकि P&L appropriation के हो रहे हैं पर debit P&L appropriation का account के debit side में आदाएगा हमारे पास debit side में हम लेखेंगे to salary or commission to partner जो भी होगा क्योंकि monthly दे रखिए तो yearly हम निकाल देंगे क्योंकि year के end में यह हमारे बनता है account next आद रखते हैं reserve पे तो reserve में P&L appropriation debit हो रहा है debit side पर देगा to transfer to reserve to transfer to reserve के profit को हमने कहा transfer कर दिया reserve में transfer कर दिया उसके पाद यह entry post नहीं होगी P&L appropriation में yes यह entry होगी क्योंकि P&L appropriation यहाँ पर credit हो रहा है तो credit हो रहा है तो credit side में record होगा किस नाम से by interest on drawings by interest on drawings जो भी partner होगे A और B यहाँ पर इनका outer column में इनका total balance आ जाएगा अब यह हमारा होगा account prepare अब account को क्या करना पड़ेगा account को क्या करते है अब हम close करते है account को क्या करेंगे close account को close तो कर रहा पड़ेगा तो जिस side का total ज्यादा होगा वहीं का हम total कर देंगे ठीक है वहीं पर सबसे पहले balance लिखेंगे फिर balancing figure निकाल लेंगे 2 NDP net divisible profit जो भी net divisible profit आएगा उसको यहां लिख दिया और वो किसमे अपोर्शन हो जाएगा जो भी partners है किसमे उनके profit sharing ratio में और बताता है जब यह profit sharing ratio ना हो तो इसका मतलब कौन से rules अपलाई होंगे provisions of Indian partnership act 1932 क्या कहता है कि equal profit sharing ratio होगा अगर debit side बढ़ी है तो यहां पर आजाएगा YNDL net divisible loss ठीक है outer column है हमने यहां लिख दिया जो भी होंगे partners उनके profit sharing ratio में इसको हम क्या कर देंगे बाट देंगे apportionment कर देंगे यह था एक पूरा का पूरा whole concept student जिसमें हमने P&L appropriation के बारे में सारा सब को जान लिया अब इस पे हम कुछ questions करते हैं और धीरे धीरे और भी concepts को सीखेंगे और हाँ एक चीज़ यह याद रखना है student मैंने बताया था appropriation किसका appropriation होता है profit और loss का ठीक है तो up to the profit हमारे पास profit available है suppose करिये हमारे पास profit है suppose करिये हमारे पास profit है 20,000 रुपीज के कितने के हैं 20,000 रुपीज के हमारे पास profit है ठीक है और हमारे पास appropriations है मतलब हमारे पास interest on capital है हमारे पास interest on capital है हमारे पास 10,000 रुपे की ठीक है interest on capital हमारे पास 10,000 और हमारे पास salary है partners की salary है partners की कितनी 20,000 salary है partner की 20,000 तो interest on capital मिल रहा है A को और salary मिल रही है किसको? B को ठीक है? तो इसका मतलब हमें apportionment तो 30,000 का करना है लेकिन हमारे पास profit available कितना है? सिर्फ 20,000 profit available कितना है? सिर्फ 20,000 तो क्या करेंगे? हम part trust में सिर्फ कितना distribute करेंगे? सिर्फ 20,000 और किस ratio में? भई इसको 10,000 मिल रहा है ये तो सिर्फ मैंने आपको बता दिया क्योंकि जब firm के पास ही 20,000 है तो पार्टर्स को 30,000 कैसे दे सकती है खुद firm? अगर ये क्या होता charge तब loss हो सकता था firm को लेकिन इस case में loss नहीं हो सकता because ये दोनों ही क्या है? appropriation है और जब भी appropriation होगा तो क्या होगा हमारे पास? up to the availability of a profit जितना हमारे पास profit available होगा वहीं तक हम partners को क्या करते है apportionment करते है clear हो गया? ठीक है तो आईए इस पर एक question देख लेते है आपकी ही book को एक छोटा सा question ले लेते है ठीक है? तो मेरे पास book है accounts की 2019 edition student and make your proper notes please it's a request to all of you जब भी आप इस वीडियो को देखें अपने साथ, अपना register, अपने pen, pencil, highlighter जो भी आप use करते हैं आप उसको ले कर बेठें ताकि आप proper notes बना पाएं ठीक है? जिस तरीके से आपको यहां बताया जा रहा है अगर आप उस तरीके से student करेंगे तो आप बहुत कुछ अचीव कर सकते हैं और अगर कोई भी कभी भी problem हो तो आपके पास हमारा mobile application है आपके पास telegram channel है आपके पास official whatsapp number है तो आप वहां से अपनी queries पूछ सकते हैं and don't hesitate students अगर जब भी आपको कोई problem हो तो please hesitate ना किया करो ठीके? it's your right आपको जितनी बार मर्जी हो आप पूछे ठीके? चलो तो हम एक question ले लेते हैं T.S. Garewal हमारे पास book है 2019 edition उसका PNL appropriation का question number 1 है overall question number 10 है overall question number 10 है ठीके? तो मेरे पास book है तो आपके पास दिखाई भी दे रहोगा आपको question तो हमारे पास question ये है A and B are two partners A's capital A's capital rupees A's capital rupees 1 lakh whereas B's capital rupees 60,000 B's capital rupees 60,000 interest on capital interest on capital at the rate 6% per annum okay next step B's salary B's salary rupees 3,000 per month B's salary कितनी है? 3,000 per month है okay उसके बाद हमारे पास firm का profit है firm का profit हमारे पास rupees 80,000 firm का profit है rupees 80,000 question ये कह रहा है हमसे prepare profit and loss appropriation account हमें क्या prepare करना है? profit and loss appropriation account को prepare करना है so देखे student कैसे profit and loss appropriation account prepare होगा? okay देखे पूरा का पूरा format आपको बनाना है ठीके? okay exam में कभी भी social media पे जो आप chatting वाली writing होती है न आपकी? okay short words आप लिखते हैं short cut ठीके? abbreviations यूज़ करते हैं तो board exam में ऐसा कुछ नहीं चलता है ठीके? तो यहाँ पर हमने लिखा profit and loss appropriation account for the year ended यह हमारे पास credit side है यह हमारे पास debit side है अब देखो जब भी question आप solve करो even board में या home assessment जो भी exam होते हैं अबके तो सबसे पहले जो given information होती है उसको जरूर लिखा करो student ठीके? अब देखो given information से हमें कहते पता चलेगा देखो capital है एक लाक और साठ जार interest on capital अब interest on capital हमें calculate कर ले नहीं है अब पहले तो इंट्रस on capital gain है या expense है बताओ अभी अभी बताता है sir expense है expense है तो कौन सी side पर record होगा debit side में बिल्कुल identify कर लिए हमें salary again expense है तो again expense है तो किस side में record होगा debit side में हमारे starting point profit है तो profit को किस side में record करते है credit side में तो हमने हर एक item को identify कर लिया अब इन ही items को हम कहाँ पर record कर देंगे account पर record कर देंगे तो हमारे starting point है profit यहाँ पर आजाएगा by profit and loss account how much that is 80,000 ठीक है यहाँ आजाएगा हमारे पस to interest on capital A और B A ने कितना रुपा लगा है एक लाग का 6 प्रतिशक 6% कितना हो गया 6,000 रुपे बी ने वेरेज बी ने कितना इंट्रिदूउस के 60,000 का 6% कितना हो गया 3600 तो टोटल हो गया हमारे पस 9600 कितना हो गया 9600 ओके बी एक हो जाता है active partner हो उसको salary मिल रही है 3000 पर मन्त तो मैंने बता है था हम accounting year के end में account बनाते हैं तो पूरे साल इसको salary मिली होगी ठीक है 2 B's salary कौन सा partner है B 3000 पर मन्त मिल रही है पूरे साल में 12 महीने इसको मिली होगी तो कितनी मिली होगी total 36,000 कितनी मिली होगी total 36,000 तीन जगा हमने identify mark किया था दो debit में और एक credit में तो दो debit में दो item debit में और किसम में आगया credit side में question हो गया हमारा solve आप सिर्फ क्या करना बाकि है total करना बाकि है तो जल्दी से मुझे बताओ कि set का total ज्यादा आ रहा है yes sir हमें दिखाई दे रहा है 80,000 ज्यादा है तो जहाँ पर 80,000 है वहीं पर total पूरा लिख दिया 80,000 यहाँ पर भी हमने 80,000 record कर दिया थीक है तो इसका मताव भी हमारे profits credit side ज्यादा है तो यहाँ पर हमारा बास balancing figure दो बचेगा वो NDP बचेगा net divisible profit तो यह होगा 36 और 9, 45,600, 80,000 में से अगर हम 45,600 माइनस करेंगे तो अब रहाँ 0,044, 34,400 हमारे पास बचेगा तो हमने निकाल दिया 34,400, अभी किसमें आप portion होगा? A और B में, किसमें? A और B में क्या कोई हमारे पास partnership agreement है regarding profit sharing ratio? क्या हमारे पास agreement? No, there is no agreement The partnership deed is silent regarding profit sharing ratio So, we applied the provisions of Indian partnership in 1932 क्या कहता है? कि equal profit sharing ratio होगा तो equally अगर हम बाटें, तो हमरे पास 17,200 and 17,200, ओकी? यह था एक छोटा सा question student जहां पर मैंने आपको concept के साथ साथ एक छोटा सा question कराया अगर आपके पास कोई भी book है, अगर आपके पास कोई भी question है, P&L appropriations related जिसमें आपको problem आ रही है, तो please आप हमें comment section में जरूर बताएं और T.A.S. गरेवाल के साथ साथ हम लोग अपनी book से भी पढ़ाते हैं हमारी अपनी भी books हैं student, हमारी अपनी भी books हैं, तो आप हमारी book को अगर आपको purchase करना है तो उस पर 50% का discount चल रहे हैं, तो आप हमारे play store से हमारे app है, यासर अली classes का, ठीके आप वहाँ से इस book को purchase कर सकते हैं, या पर अगर आपको books चाहिए है, तो हम आपके address पर आपको book send भी कर सकते हैं, ओके student, आप हमारे telegram channel को भी join कर सकते हैं, description box में आपको उसका link जरूर मिल जाएगा और अगर आपको ये video पसंद आए, तो please like, share और चैनल को subscribe जरूर करें और bell icon को प्रेस करना न भूलें, ताकि हमारे इस से related कोई भी notification से आप पे जल से जल पहुँझे, thank you students, thank you very much झाल मिल जाएगा